यूःप परामेटर मैंने पहला लेट्ट वेलिव जँडिया था उसमें कुछ नूमेरिकल्स में करवाया थे ते इस लेक्चर में कुछ और अच्छे नू मेडस करेंगे जट परामेटर पे पहला पॉशन वैसे इन को सब्सक्राशनों निखा है इए वैल्मेटरी ओकर्प्ला। दरून का तोये काक्स सब्सक्राइब दॉTu की है उसमने च Training सब्सक्राइब सब्सक्तु या यहां पर रिस्टर्स्टे में रगारी सब्सक्राइब का यह current i2 है i1 और i2 की value में निकाल नहीं है तो देखिए given value उसको पहले लिख लेते हैं यहाँ पर v1 की value क्या है v1 की value किसके यह voltage source के equal होगी क्योंकि v1 का polarity क्या दिया होगा है और यहाँ minus है voltage source का polarity क्या है positive है negative है तो इस v1 की value क्या हो जागी 100 angle 0 तो व1 की value पहले यहाँ पर देखिए वीटू की value क्या दिया होगी अगर वीटू क्या है वीटू जो है voltage किसके cross है resistance के cross है तिक इसकी polarity जो है already given है plus minus reference voltage polarity अब देखिए इस current के वज़े से resistance voltage जो drop होगा उसकी polarity क्या होगी देखिए एक resistance में अगर current इस इस दिएट अभात प्लारिटी ऐसे होगी ओके अगर current इस डिरेक्शन फ्लोह तो प्लारिटी कुछ एसे होगी धिक यहां पर करेंट किदर प्लोह कर रहा है कि करेंट इस डिरेक्षण कर रहा थो प्रिलार्यटी कैसे आगी प्लस यहाँ आएगी मैनेस यहाँ फीलिव किहां बता चला है वी-टू कि वइलू क्या हो जाएगी कि मॉल्टेस ड्रॉप क्रेस्टनस के क्रॉस क्या होता है i into r होता है तो यानि i2 into r की value कितनी है 10 है अब देखिए लेकिन यहाँ पर एक चीज़ देखने वाली बात है v2 की polarity यहाँ positive है और यहाँ negative लेकिन actual polarity क्या रहे है इस current के बज़े से plus यहाँ आ रहे है minus यहाँ आ रहे है ठीक opposite है यहाँ minus यहाँ plus है a positive negative opposite आ रहे है तो यहाँ पर हम क्या sign लगा थे माइनस sign लगाए ठीक तो वी टू की value क्या आ गई वी टू की value आ गई minus 10 i2 ठीक तो हमने v1 और v2 की value में पता कर लिया ठीक अब z parameter दिया हुआ है चली standard equation लिखते हैं v1 इकोल जो क्या होता है z11 i1 प्लस z12 i2 ठीक v2 is equals to z21 i1 z22 i2 ठीक values पूट कर रहे हैं z11 की value कितनी है 40 होम है यहाँ पर 40 टाल दे जेट 12 की value कितनी है जे 20 है यहाँ जे 20 लिखे जे 21 की value कितनी है जे 30 टीक जे 22 की value कितनी है 50 होम ठीक v1 की value क्या है आप है यहाँ के v1 की value पूट कीजिए 100 एंगल 0 100 एंगल 0 को आप कल सकते हैं सिंपली 100 भी सकते हैं तो यहाँ पर हमने 100 लिखे सिर्फ वी टू की value कितनी है minus 10 i2 यहाँ पूट कर दीज़े माइनस 10 i2 अब देखिए दो एक्वेस्चन दो दो वैरियेबल हमें i1 i2 को यहाँ निकल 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 इसको 5 बचा यहाँ पर 2 बचा यहाँ पर क्या बचा जे बचा है यहाँ से भी यह कट रहा है सॉरी यह दिखें 50 प्लस 60 50 को देल लेगा है गाएंगे माइनस 50 माइनस 10 i2 यानि कितना दागा माइनस 60 i2 is equals to j 30 i1 32 यानि minus 2 i2 is equals to j i1 यहाँ से क्या होगा जे को नीच ले आईए यह नि i1 की value क्या हो जाएगी जे इदर ले आईए तो माइनस 2 बाई j i2 ठीक यहाँ से value आई अब क्या करिए इस i1 की value कहां पूट करेंगे यहां पूट करता है ठीक चले इस i1 की value हमें इस equation में पूट करता है ठीक तो 5 is equals to 2 i1 की value क्या है minus 2 by j i2 ठीक प्लस j i2 ठीक अभी क्या हो जाएगा जे को जे को उपर ही multiply कीजे जे को नीचे ही i2 प्लस j i2 ठीक कितना हो जाएगा 4 j plus j 5 j i2 ठीक तो 5 is equals to 5 is equals to क्या हो जाएगा 5 j i2 5 5 cancel ठीक तो i2 की value कितने आगे 1 by j आगे j से उपर multiply कीजे j से नीचे multiply कीजे j square क्या हो जाएगा minus 1 पर आणसर क्या है i2 की value कितने आई आई आपको minus j i2 value minus j ठीक ठीक अब i1 की value क्या हो जाएगा इसमें put किजे i1 की value हो जाएगी minus 2 by j i2 की value कितनी minus j j j cancel minus minus plus यानि 2 i1 की value कितना है गी 2 इसको अब ऐसे लिए सकते है 2 angle 0 भी लिए सकते है इसको कसे लिए सकते है i2 की value कितनी है minus j इसको ऐसे लिए सकते है 1 angle sorry 1 angle minus 90 की लिए सकते है यह i1 तो हमारे i1 और i2 की value आगई simply आपको क्या इसमें क्या ज़रोवद पड़ी आपको basic की KVL KCL की आपको ज़रोवद पड़ी polarity or reality देखने की plus आपको equation याद हो चाहिए अगर आपको jet parameter की question solve करने तो आपको jet parameter की equation याद नी चाहिए को भी parameter की question solve करने इसके equation आपको याद हो चाहिए फिर आपको basic इसमें कितना पावर डिलिवर हुआ है यहाँ पर circuit element नहीं दिया हुए मतलब register inductor कुछ नी दिया हुआ है उसकी जगह हमें jet parameter की value देखके रखी हुई है तो इसका मतलब हमें i2 की value निकाल नहीं होगी i2 की value निकाल लेंगी तो i2 square into rl जोगा वो क्या होगी power deliver to the load resistance होगा ठीक तो हमें i2 की value निकाल नहीं है ठीक ना इसलिए अब देखें ठीक यहाँ पर 10 ohm का register लगा हुआ है ठीक यहाँ यह वीवन है i1 करण जो है इंटर कर रहा है यह 20 वोल्ट का voltage source है ठीक चलिए अगर देखें जिसका अगर के वियल स्ट्रॉंग है यहाँ से देख की बता सकता है कि वीवन की वैल्यू जो होगी 20 minus i1 10 i sorry 20 minus 10 i1 होगा ठीक लिग मैं फिर भी बता दे रहा हूं कैसे आता है जिनका और जिनको नहीं यह दो पॉइंट की बीच का potential difference है तो हम इसको लिए सकते हैं वीवन की वाल्यू आप क्या लिखेंगे लेट से वीवी की देन वोल्टेज़ पॉइंट अब अब मैं इसको मैं इसको मैं पॉइंट ए माल लिया ठीक पूरा रीजन किसका है फोइंट एक ही रीजन है जहां तक अइडियल वायरा को दिख्ञा नहीं पूरा पॉइंट एक मतलब अगर इस प्वल्ट इस्पॉंट पर yeah यहां पर होगा Touchा अब यहां से चलते हैं कि यहां से नहीं रहे है यहां चलते हैं इसके बाद माइनस से प्लस जारें उपर जा रहे हैं तो इस इस वोल्टेज सोर्स के इस पार राइसे वोल्टेज कितना होगा प्लस माइनस से प्लस गए कितना प्लस 20 कि 20 प्लस गए अब इस रीजन पर आ गए हम यहां पर अब फिर मुझे जा किस दर जाना इस रेश्टिंस के इस पार चुके हैं ठीक मतलब VB के रिजन में तो यह इस रिजन पर वोल्टेज आपने क्या मान के रखा हुआ है वी बी माना हुआ है तो इस इक्वल्स टू वी बी लिखेंगे आप ठीक ना अब आप वी बी पर पहुच चुके हैं तो वी ये प्लस 20 माइनस 10 आई ये 10 आई वन इस वी बी आप वी बी पर पहुच चुके हैं अब यहां से वी मैनास वी अ क्यों जाएगा 20 us कि 20 माइनस 10 आई वन इस इक्वा स्थ लिख चूग विव इसको उदाल या है वी ति सेम चीज आए कि नहीं वी-ची आये में वीवन यहां तो यहां पर लिख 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 लिए के लिखने यugen की इस्टेशने अपने के लिख सकते हैं एह बशंज मेरों टेनर हैं यहांकेस आंट टागए अ Państwo वोल्टेसवी तू निकालते हैं तेक हो वी टू क्या है वोल्ट क्रोस रिच्टरस रल्ल एक होता है आई इन्टू आरल ही तो अगिर्ट इस सब्सक्राइट कर रहा है फुलाइट एक ऐसी आएगी ड्रॉप यहां पॉस्ट्टि होगा यहां निगेटिव क्यों करेंट उपर क तेक्षी प्लस मेंस अब चुने यहां साइन कितनी है एसे सवे क सिई हइए सब्स्सक्राइबिट सुप्लस इसप्स्टी play टूट चलिए बीवन की वैलू क्या है 20 माइनस 10 आईवन फूट कर दीजे यहां पर 20 माइनस 10 आईवन वीटू की वैलू कितने होगी माइनस 20 आईटो माइनस 20 आईटो ठीक न चलिए अब देखें माइनस 10 आईवन इसके साथ जूड़ जाएगा तो कितना हो जाएगा इसे जूड़ जाएगा तो 50 आईवन हो जाएगा तो 20 एकॉल्स टू 50 आईवन बलस 60 आईटो ठीक यहां पर जिससे काट दीजे जिरो जिरो कट रहा है तो 2 क्या बचा आपका 5i1 तो 6i2 बचा ठीक चलिए अब यहां पर देखें 100 यह लगा है यह तो माइनस 100 माइनस 20 माइनस 120 i2 is equals to 80i1 40 से कट जाएगा 42 जा 43 जा यहां से क्या आया माइनस 3i2 is equals to 2i1 ठीक तो हमें i1 को limit करना है तो हम i1 की value यहां पहले निकाल लेता है i1 की value कितनी आ रही है माइनस 3 by 2 i2 ठीक माइनस 3 by 2 i2 ठीक i1 की value जो है इस पर put कर दीए 2 is equals to 5 minus 3 by 2 i2 plus 6 i2 ठीक चले 2 is equals to 2 is equals to क्या होगा 2 is equals to हो जाएगा minus 15 i2 plus 12 i2 2 इधर भी multiply जाएगा 2 ठीक इतना होगा 4 is equals to क्या होगा minus 15 plus 12 यानि minus 3 i2 i2 की value कितनी आए माइनस 4 by 3 i2 ठीक स्वरी कहीं घड़ बढ़ हो गया यह कितना होगा 4 is equals to क्या होगा minus 3 i2 ठीक तो i2 की value कितनी आ गई माइनस 4 by 3 ठीक एम्पेर आई बास सवर में चली तो हमें i2 की value निकल गया चुकी है ठीक आई टू किसमें फ्लो कर रहा आरल में फ्लो कर रहा तो पावर कितना डिलिवर होगा तो पावर डिलिवर कितना हो जाएगा पावर डिलिवर टू आरल कितना हो गया i2 square into rl i2 के वेलु कितनी minus 4 by 3 का square into rl के वेलु कितनी 20 तो 16 by 9 into 20 यानि 320 by 9 यानि 35.5 watt 35.5 watt power absorb कर रहा है यह load rl load इस तरह से question solve करते है फिर मिलते है next lecture, bye-bye